दोस्तों, angular js या फिर React js दोनों ही बहुत आज की तारीख में फ्रंट एंड के अच्छे नाम हैं। अगर अच्छी जॉब चाहिए आपको वेब डेवलपमेंट में तो आपको एंगुलर या फिर React में से दोनों में से एक पे कमांड होना बहुत जरूरी है। इस वीडियो को स्टार्ट करने के पहले मैं आपको कुछ कीवर्ड बताना चाहता हूं। कीवर्ड मतलब कि ये वीडियो किन लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। पहला जो मैं हमेशा कहता हूं, जिन्हें नॉन आईटी से आईटी में स्विच करना है, जिन्हें आईटी सेक्टर में जॉब करना है। सेकंड, उन लोगों के लिए जो लोग पास तो कंप्यूटर साइंस या फिर आईटी बैकग्राउंड से ही है, पर जिन्हें गैप हो चुका है, मींस आफ्टर ग्रेजुएशन 2015 या 16 में जब भी वो पास आउट हुए, उसके बाद किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी में लग गए या फिर उन्होंने किसी और डोमेन में जॉब करी है। दोस्तों, इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि अभी तक जो मैंने आपको कई वीडियोस में बताया है कि जब भी हमें किसी वेबसाइट को डेवलप करना होता है डायनामिकली, तो उसमें दो इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं, फ्रंट एंड और बैक एंड। बैक एंड के बारे में हम लोग कई बार डिस्कशन कर चुके हैं। जावा या पाइथन के थ्रू हम लोग सर्वर पे प्रोग्रामिंग कर सकते हैं, पर when it's come to front end, जो आप जानते हैं HTML, CSS, JavaScript, तो दोस्तों फ्रंट एंड पे भी आजकल बहुत इंपॉर्टेंट लाइब्रेरीज और फ्रेमवर्क आ चुके हैं, जिन्हें हम लोग कहते हैं angular js या फिर React js। दोस्तों, मेरा नाम है गौरव अग्रवाल एंड आज इस वीडियो को स्टार्ट करने के पहले मैं आपको अगेन कहूंगा, इस वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आपको यह समझ में आएगा कि अभी तक जो आपको कंफ्यूजन चल रहा है angular js को लेकर या फिर React js को लेकर, दोनों में से बेटर कौन है या फिर दोनों में किसमें अच्छा पैकेज लग सकता है। और अभी तक आपने यूट्यूब पे कई तरह के वीडियोस देखे होंगे जहां पर आपको अभी तक भी क्लियर नहीं हो पाया है कि angular js या फिर React js में से हम किसको चूज करें। चलिए दोस्तों, हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो, जिसको हम लोग ये कह सकते हैं कि Angular JS versus React JS, which is more important, या we can say that which is more profitable after learning. दोस्तों, जैसा हम सभी जानते हैं, अगर आपको फ्रंट एंड पे अपनी कमांड करना है तो शुरुआत करनी पड़ेगी आपको HTML से, जो कि हम लोग कहते हैं हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, या फिर हम लोग ये कहें कि HTML, CSS and JavaScript, ये तीनों आपके फ्रंट एंड के वेब डिजाइनिंग के सबसे बेसिक स्टेप होती है। पर अगर आपको और आगे जाना है, या अगर आपने एक नाम सुना है, मैंने भी आपको कई बार अलग-अलग वीडियोस में, आप ऊपर आई बटन पे देख सकते हैं, मैंने full stack developer को लेकर कई सारे वीडियोस बनाए हैं, या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक दे रखी है मैंने, जिसमें कई तरह के मैंने वीडियोस बनाए हैं on how to become a full stack developer. तो full stack developer का मतलब यही होता है कि बैक एंड पे आपको पाइथन, जावा और उनके फ्रेमवर्क आने चाहिए लाइक जेंगो, स्प्रिंग, हाइबरनेट, या फ्रंट एंड पे आपको क्या आना चाहिए, HTML, CSS, JavaScript, Bootstrap के साथ फ्रंट एंड के फ्रेमवर्क या एडवांस लेवल की लाइब्रेरी लाइक React js। दोस्तों, पहला डाउट आपको ये आता है कि हम Angular js चूज करें या React js चूज करें। सबसे पहला मैं आपको यहां पर एक आंसर देना चाहूंगा। डिफरेंस को समझने के पहले आप ये समझें कि दोनों में डिफरेंस बेसिकली क्या है? देखिए, एंगुलर जो है वो एक फ्रेमवर्क है, React जो है वो एक लाइब्रेरी है। तो अगर आप लोगों को अभी तक नहीं समझ में आया तो आप पहले ये समझे कि फ्रेमवर्क और लाइब्रेरी में क्या फर्क होता है। देखिए, लाइब्रेरी मतलब जावास्क्रिप्ट, ओके, तो जावास्क्रिप्ट एक फ्रंट एंड की स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है और उसी की एक लाइब्रेरी कौन सी है? React js, जो कि अभी मार्केट में बहुत डिमांड है। वहीं हम लोग बात करते हैं angular js की, तो Angular js अपने आप में एक फ्रेमवर्क है। यहाँ पर इसको जेएस कहना भी अभी गलत होगा क्योंकि एंगुलर का जेएस तो बहुत पुराना वर्जन हो चुका है। अभी एंगुलर के लेटेस्ट आ चुके हैं एंगुलर 8, 9 और अभी लेटेस्ट में एंगुलर 10 और 11 भी आ चुका है। तो सबसे पहले तो आप कभी भी एंगुलर सीखे तो आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि एंगुलर कोई भी आप जेएस या 1 या 2 ना सीखे। एंगुलर का जो लेटेस्ट वर्जन है वो 10 है, ओके। तो एंगुलर एक फ्रेमवर्क है, मतलब सेट ऑफ लाइब्रेरी। ध्यान दीजिएगा, Angular is a framework which means set of libraries and React JS अपने आप में खुद लाइब्रेरी है, राइट। सेकंड, आपका यहां पर क्वेश्चन होगा कि जब React js एक लाइब्रेरी है और Angular js में कई सारी लाइब्रेरी है तो हम लोग एंगुलर सीखे, तो इसको मैं अभी आपको आगे क्लियर करूंगा। दोस्तों, सेकंड डिफरेंस यहां पर यह निकलता है कि Angular js जो है वो पूरा फ्रेमवर्क बनाया है गूगल ने। It means Angular के साथ नाम जो जुड़ा है वो गूगल का जुड़ा हुआ है। वहीं हम लोग बात करते हैं React js की, तो React के साथ जो नाम जुड़ा है वो फेसबुक का जुड़ा है। इट, इसका मतलब फेसबुक ने जावास्क्रिप्ट की एक एडवांस लाइब्रेरी बनाई है जिसका नाम क्या है? React js। तो सेकंड डिफरेंस क्लियर हो चुका है आपको, React JS by Facebook and Angular JS by Google. दोस्तों, थर्ड हम लोग बात करते हैं कि दोनों को सीखने में कितना टाइम लगता है। देखिए, कॉमन सी बात है, अगर आपको एक सिंगल लाइब्रेरी सीखना है तो कम टाइम लगेगा और अगर ग्रुप ऑफ लाइब्रेरी सीखना है तो टाइम ज्यादा लगेगा। तो अगर आपको अच्छे से एंगुलर पूरा सीखना है, एंगुलर 10 या पूरा Angular js सीखना है, तो कम से कम आपको लगते हैं minimum three month, minimum three month, okay. और अगर आपको React js सीखना है तो आपको कम से कम लगते हैं 45 डेज से लेके 2 मंथ्स, क्योंकि वो एक लाइब्रेरी है पर वो भी अपने आप में बहुत वास्ट है। तो ये क्लियर हो चुका है आपको कि एंगुलर में और React में टाइम कितना लगेगा। चलिए, हम सभी जानते हैं कि एंगुलर हो या React हो, नाम जुड़ा है जेएस मतलब जावास्क्रिप्ट। तो दोस्तों, अगर आपको एंगुलर या जेएस या React js में मास्टर बनना है तो आपको सबसे पहले अपनी कमांड करनी पड़ेगी जावास्क्रिप्ट पे। मैंने कई ऐसे स्टूडेंट्स देखे जो कॉलेज पास आउट से, जिन्होंने जावास्क्रिप्ट सीख रखी है, पर वो लोग जावास्क्रिप्ट बहुत बेसिक लेवल की सीखते हैं। इसका मतलब जो एडवांस लेवल की जावास्क्रिप्ट है वो तो कभी सीख ही नहीं पाते। अब जावास्क्रिप्ट का बेसिक लेवल क्या होता है और एडवांस लेवल क्या होता है, उसके लिए नीचे मैंने व्हाट्सएप का एक नंबर शेयर कर रखा है, आप कभी मुझे पिंग करिएगा, मैं आपको बेसिक जावास्क्रिप्ट का और एडवांस जावास्क्रिप्ट का एक सिलेबस भेजूंगा। आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा कि कोचिंग क्लासेस में जो हमें पागल बना दिया जाता है, नॉट मुझे कहना गलत होगा यहाँ पर, पर हम लोग जो कोचिंग क्लासेस में जाकर हमें, हमें लगता है कि यार वो इतनी कम फीस में हमें पढ़ा रहा है तो हमें, अ, हम वहां पर ज्वाइन कर लेते हैं, बट बाद में हमें समझ में आता है कि उसने ऊपर ऊपर से थोड़े बहुत थ्योरी थ्योरी टॉपिक फिनिश कर दिए। तो दोस्तों, नीचे आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर है, उस पर आप व्हाट्सएप करिएगा, मैं आपको डिफरेंस बताऊंगा। तो हम लोग मेन पॉइंट पर आते हैं। मैंने आपको बताया कि एंगुलर हो या React हो, दोनों में जाने के पहले आपको जावास्क्रिप्ट पे कमांड बहुत अच्छी होनी चाहिए। तो JavaScript is the first step. Now अगर आपको जावास्क्रिप्ट के बाद एंगुलर पे जाना है तो आपको सीखना पड़ेगी TypeScript, T Y P E, TypeScript, then you can learn Angular. पर अगर आपको जावास्क्रिप्ट के बाद किसमें जाना है, React में, तो आपको वहां पर आना पड़ेगा ई एस सिक्स। ई का मतलब इक्मा, एस का मतलब स्क्रिप्ट। तो दोस्तों before Angular you need to learn Java TypeScript and before React you need to learn ECMAScript. Okay, so ये भी डिफरेंस क्लियर हो चुका है कि प्री रिक्विजिट आपको दोनों के लिए क्या है। चलिए अब हम लोग यहां पर आते हैं मेन पॉइंट पे कि एंगुलर या React दोनों में से बेटर कौन है। देखिए अगेन मैं आपको यह कहना चाहूंगा, ये वही वाला क्वेश्चन हो गया कि सर अगर हम बैकएंड पे पाइथन या जावा क्या ले, तो मैंने आपको पहले भी कई बार क्लियर करा हुआ है कि पाइथन भी बेटर है, जावा भी बेटर है, दोनों में आपको इक्वल जॉब अपॉर्चुनिटीज है। ये सिर्फ मार्केट का फ्लो होता है कि मार्केट में भी डिमांड किसकी ज्यादा है। तो दोस्तों मुझे ये कहते हुए बिल्कुल भी आ, सोचना नहीं पड़ेगा कि अभी मार्केट में अगर 100 जॉब ओपनिंग्स है तो उसमें 70 टू 75% डिमांड किसकी है, React js की, और 25-30% डिमांड किसकी है, Angular js की। दोस्तों मैं आप, आपको यहां पर कहना चाहूंगा कि Angular js की डिमांड कम नहीं है। मैं आपको ये जो डेटा बता रहा हूं कि भाई इतने परसेंट है या इतने परसेंट है, ये डेटा कोई कंपनी का एनालिसिस करा हुआ डेटा नहीं है। ये डेटा वो डेटा है जो डेटा हमें खुद प्रोवाइड कौन करते हैं, अलग अलग तरह के स्टूडेंट्स। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करता हूं लास्ट सिक्स मंथ की लॉकडाउन की, तो इस पूरे सिक्स मंथ में अगर मेरे टच में थाउजेंड स्टूडेंट्स आए तो 600 टू 700 की डिमांड है React js, क्योंकि उन्होंने जिन कंपनीज में अप्लाई किया था वहां पर React js उनको वहां पर अभी कंपल, कंपलसरी है विथ बैकएंड। पर ऐसा नहीं है, Angular js की भी इक्वल डिमांड है, पर आप एंगुलर पे जाए या React पे जाए, आपको स्ट्रॉन्ग कमांड किसी एक पे करनी पड़ेगी। अभी मैं आपको एक पॉइंट और बताने वाला हूं, इस वीडियो को आप एक मिनट और देखना क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट अभी आने वाला है। दोस्तों एक बात का ध्यान रखना, फ्रंट एंड पे एंगुलर हो या React हो, आपके पास एक होना चाहिए दोनों में से एक फ्रेमवर्क या एक लाइब्रेरी। पर अगर आप जानते हैं कि फ्रंट एंड आपने स्ट्रॉन्ग कर लिया है तो बैक एंड पे भी आपको इक्वल कमांड रखनी पड़ेगी, क्योंकि बिना बैक एंड के आप full stack developer नहीं बन पाओगे। चलिए अब हम लोग बात करते हैं पैकेज की। दोस्तों अगर आपका फ्रंट एंड पे Angular js का पैकेज की बात करें तो जो एवरेज पैकेज जाता है full stack developer with Angular JS वो जाता है five to six lakh, five to six lakh per annum average package, entry level की बात करते हैं। और अगर आपको टू या थ्री ईयर का एक्सपीरियंस हो चुका है तो ये नाइन टू टेन लाख हो जाता है। और अगर आप लोग फाइव ईयर या टेन ईयर एक्सपीरियंस हो जाते हो तो ये पैकेज फिफ्टीन टू ट्वेंटी लाख हो जाता है। पर वहीं हम लोग बात करते हैं अब React js की, तो React js पे React js पे आपको एंट्री लेवल पैकेज मिल सकता है सेवन टू एट लाख का, और ये मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है, गूगल पे आप सर्च करें React js developer की एंट्री लेवल सैलरी क्या होती है। मैं अगेन आपको बोलना चाहूंगा, इस वीडियो में मैं React js पे फोकस नहीं करना चाह रहा हूं बार बार, मैं आपको वही डेटा बता रहा हूं जो ऑनलाइन अवेलेबल है। सो Angular js पे भी आपको अच्छी जॉब्स मिल सकती है और React js पे भी मिल सकती है, बट इन दोनों के पहले आपको क्या आना चाहिए, जावा स्क्रिप्ट। दोस्तों इस वीडियो को बनाने का मेन पर्पज ये था कि Angular JS versus React JS दोनों में से किस पर आपको स्विच करना चाहिए। हो सकता है अभी मार्केट का फ्लो React js की तरफ हो, हो सकता है कि within some time flow divert हो जाए Angular js की तरफ। सो हम सभी जानते हैं ये आईटी मार्केट है, यहाँ पर कभी कुछ फिक्स नहीं रहता है, यहाँ पर टाइम टू टाइम आपको सेल्फ अपडेट करना पड़ेगा। पर अगेन अगर आप नॉन टेक्निकल है या अगर आपको पॉइंट वन परसेंट भी टेंशन है कि मैं जिस सिटी में रहता हूं या मैं जिस स्टेट में रहता हूं वहां पर आईटी जॉब्स नहीं है, तो मैं आपको बताऊंगा कि आपके आसपास कौन-कौन सी कंपनीज है जहां पर आपको आईटी जॉब मिल सकती है, या अगर आपको लगता है कि कंपनीज फाइंड करने में आपको प्रॉब्लम है तो मेरा जो पूरा प्लेसमेंट कोर्स होता है, मैंने कई बार पहले भी बताया है, and thank you so much to maximum audience जिन्होंने उस कोर्स को ज्वाइन किया। आप में से कई सारे लोगों ने उस कोर्स को ज्वाइन किया और कई लोग तो ऐसे हैं जिनको अभी मैंने पार्ट टाइम जॉब भी लगवा दी है fifteen twenty thousand per month की उन्हीं की सिटी में। सो मैं आपको अगेन कहना चाहूंगा, आपको सिर्फ डेडिकेशन चाहिए और सीखने की एक नियत चाहिए। अगर आपको लगता है कि आपको सीखना है तो मैं और मेरी टीम आपको हेल्प कर सकती है कि आईटी में स्विच कैसे करना है। आप ये भूल जाएं कि आपका बैकग्राउंड कॉमर्स था, बायो था या नॉन आईटी था या आईटी था, या आपको गैप हो चुका है। जो आपको गैप हो चुका है फोर ईयर फाइव ईयर का, उस गैप को भी हम कैसे काम में ले सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने मेरा व्हाट्सएप नंबर शेयर कर रखा है, प्लीज पहले मुझे व्हाट्सएप करें और अपना क्वेरीज बताएं, फिर मैं आपको रिप्लाई करूंगा कि आप मुझे कभी भी कॉल कर सकते हैं और मैं आपको टेलीफोनिकली कितना भी टाइम लगे आपकी क्वेरी सॉल्व करूंगा। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और बहुत कुछ क्लियर हुआ होगा। और भी जो डाउट हो आप मुझे नीचे दिए हुए नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हो। Thank you so much.